हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं Haryana Police Constable मेल के पीएमटी 16 जुलाई से स्टार्ट हो रहे हैं और दोस्तों आपकी जो लिस्ट है वो भी एचएससी द्वारा डिक्लेयर कर दी गई है। ऐसे में बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है कि सर डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेके जाने हैं, क्या रनिंग भी पीएमटी के साथ ही होगी, और जिन बच्चों का स्कोर जो है कट ऑफ से ज्यादा होने के बावजूद लिस्ट में नाम नहीं है उनके लिए क्या सॉल्यूशन यहाँ पे हो सकता है, जानने के लिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, और आप टेलीग्राम पे भी जाके सर्च कर सकते हैं HOME TUITION ऑफिशियल, तो वहां पे आपको हमारी ये जो लिस्ट है आपकी पीएमटी लिस्ट वो भी मिल जाएगी और जो भी अपडेट आएगी हम आपको डालते रहते हैं। और वीडियो को लाइक करके अप्रिशिएट जरूर करिएगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं। सबसे पहले आप जानते हैं दोस्तों यहाँ पे वैकेंसियां आप जानते हैं कितनी भैया, पोस्ट है 5000, मेल की मैं बात कर रहा हूं। तो यहां पे दोस्तों शुरुआत में 6 गुना बच्चे बुलाए हैं। जो ये लिस्ट है दोस्तों 30,000 बच्चों की है, ठीक है। अब बुलाए जाने का प्रावधान है 8 गुना बच्चों का, लेकिन शुरुआत में जो पहले लिस्ट है वो 8 गुना बच्चों की बुलाई है। अब यहां पे 30,000 बच्चों में से इनको लेने कितने दोस्तों, 4 गुना, यानी 20,000 मेल कैंडिडेट चाहिए रिटन एग्जाम के लिए। 30,000 में से मान लीजिए 15,000 बच्चे फिजिकल पास कर पाते हैं, तो 5,000 बच्चों के लिए जो बाकी के 2 गुना बच्चे हैं उनकी लिस्ट बाद में डिक्लेयर होगी। या फिर मान लीजिए 15,000 30,000 में से 10,000 ही फिजिकल पास कर पाते हैं तो फिर और बच्चों को बुलाया जाएगा, तीसरी लिस्ट भी आ सकती है। फिलहाल 6 गुना बच्चों की लिस्ट है, 30,000 बच्चों की लिस्ट डिक्लेयर हो चुकी है। अगर हम बात करें कट ऑफ की, तो यहां पे जर्नल कैटेगरी जो हमने कट ऑफ बताई थी आपको 55 नंबर, बहुत सारे यूट्यूबर ने आपको 60 से ज्यादा कट ऑफ बताई, अकेला मैं था जो आपको हर वीडियो में कह रहा था कि Haryana Police Constable में कोई 15-20 हजार बच्चों को नहीं लेना, यहां पे बम्पर वैकेंसी है, बम्पर बच्चे वैकेंसी बम्पर है और बच्चे भी ज्यादा बुलाए जाएंगे फिजिकल के लिए। तो हमने आपको कट ऑफ 55 बताई, लेकिन यहां पे जर्नल की कट ऑफ तो बहुत ज्यादा कम गई है, 52 नंबर से ज्यादा जिसके हैं उसका नाम इस लिस्ट में है। लेकिन यहां पे ईडब्ल्यूएस ने सभी को चौंकाया है। यहां पे जो कट ऑफ है दोस्तों 58 नंबर से ज्यादा लगी, 58.75, लेकिन 60 को यह भी पार नहीं करी है। ठीक है दोस्तों, तो आप अपने विवेक का प्रयोग करिए कि आपको क्या चीजें सही लगती हैं, क्या गलत लगती हैं। बहुत सारे बच्चे आप ग्रुप सी जैसे 56-57 की बहुत सारी वैकेंसी है, उनकी कट ऑफ को देख देख के देख देख के जो 65 वाला बच्चा है वो भी तैयारी नहीं कर रहा होगा दोस्तों। लेकिन समय बताएगा कि कट ऑफ क्या 65 ही जाएगी, क्या 60 से नीचे आ जाएगी। अभी टाइम है दोस्तों उस चीज में, ठीक है। लेकिन आपको अपने विवेक का प्रयोग करना है कि आपको नौकरी लेनी है क्या किसी यूट्यूबर के कहने से आप तैयारी छोड़ देंगे या चीजों पर विश्वास करना छोड़ देंगे, ये खुद का विवेक काम करता है दोस्तों, ठीक है। तो ये आपकी कट ऑफ रही यहाँ पे दोस्तों, ठीक है। और जो आपकी लिस्ट है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स की।
ठीक है, जिन बच्चों का, अ, पीएमटी होना है, डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेके जाने हैं, तो एडमिट कार्ड, ठीक है दोस्तों, एक आपका एडमिट कार्ड, इसके दो प्रिंट निकलवा लेना, प्रिंट निकलवा लेना दो भैया। नंबर दो आपका फोटो आईडी, ठीक है, फोटो आईडी, फोटो आईडी में आधार कार्ड हो सकता है, वोटर आईडी हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, दसवीं की मार्कशीट हो सकती है, किसी स्कूल का आपको आईडी कार्ड मिला है वो आपका हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है। इसके अलावा नंबर तीन पे अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में कोई मिस्टेक है, मान लीजिए आपका एडमिट कार्ड आया अभी और उसमें डेट ऑफ बर्थ कुछ और है और आपकी एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ और कुछ और है, या कोई मिस्टेक हो गई, फादर नेम गलत आ रहा है या आपका नाम गलत आ रहा है या कुछ भी मिस्टेक है आपके, अ, डिटेल से संबंधित, तो आपको लेके जाना है दसवीं की मार्कशीट। ठीक है, विशेषकर आपकी अगर डेट ऑफ बर्थ यहां पे गलत है या नाम गलत है, फादर नेम गलत है, तो दसवीं की मार्कशीट उन्हीं को लेके जानी है जिनको दिक्कत है, कोई मिस्टेक हुई है। ठीक है, कई बच्चों की डेट ऑफ बर्थ में गलती हो सकती है कि उसमें कुछ और है, इसमें कुछ और है, तो उनको दसवीं की मार्कशीट लेके जानी चाहिए। नंबर चार पे दोस्तों आप ज्यादा नहीं, दो से तीन फोटो जरूर लेके जाइएगा, आवश्यकता पड़ सकती है। इसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं लेके जाना है। एडमिट कार्ड, फोटो आईडी, दसवीं की मार्कशीट अगर किसी को दिक्कत है तो, और दो से तीन फोटो, इसके अलावा आपको कुछ भी लेके जाने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि क्या कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स लेके जाने, नहीं, आपको एडमिट कार्ड के माध्यम से आपको एंट्री मिल जाएगी, आपका पीएमटी होगा, आपको बाहर कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं क्या रनिंग भी साथ होगी? नहीं दोस्तों, आपका सोलह जुलाई से लेके तेईस जुलाई तक आपका चलेगा पीएमटी, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट। ठीक है, ये चलेगा दोस्तों मेल का, और तेईस जुलाई को तीन शिफ्टें हैं, तेईस जुलाई से पच्चीस जुलाई दोस्तों तीन दिन में हो जाएगा फीमेल का। ठीक है, ये होगा पीएम, अ, पीएमटी। इसके बाद अगर बात करें पीएसटी, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, जो रनिंग होगी, ठीक है दोस्तों, जो आपकी रनिंग होगी वो होगी आफ्टर, आफ्टर पच्चीस जुलाई दोस्तों। ठीक है, हो सकता है कि छब्बीस जुलाई से आपको रनिंग के लिए बुला लिया जाए, तो अभी आपकी रनिंग नहीं है तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। रनिंग के लिए आपके पास दस दिन है अभी। अभी आपका हाइट होगी, चेस्ट होगी, वेट होगी। वेट में किसी को भी डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा, डिस्क्वालीफाई किया जाएगा हाइट में और चेस्ट में। मशीन से आपकी हाइट मेजर होगी, जितनी आपकी एग्जैक्ट हाइट होगी वही वहां पे मेजर होगी। एक बार जो हाइट वहां पे मेजर होगी, आप तुरंत रीअपील कर सकते हो। लेकिन एक बार आपने उस ग्राउंड को छोड़ दिया तो उसके बाद आप जाके वहां पे क्लेम नहीं कर सकते कि मेरी हाइट ठीक थी, मेरी कम बैठाई या मेरी ज्यादा बैठाई। ठीक है दोस्तों, तो आप जैसे मान लीजिए किसी की हाइट 170 सेंटीमीटर है, वहां पे एक सौ उनहत्तर पॉइंट कुछ बता रहे, तो वहां ऑन द स्पॉट आप रीअपील कर सकते हो। लेकिन एक बार आपने वो चीज छोड़ दी, वहां से ग्राउंड छोड़ दिया आपने, फिर आपकी कोई नहीं सुनने वाला, इस बात का ध्यान रखना। ठीक है, सेम चेस्ट पे लागू होता है कि किसी की चेस्ट मान लीजिए पूरी आ रही है, उसको लगता है कि मेरी चेस्ट कंप्लीट है, लेकिन वहां पे कुछ गड़बड़ है, तो आप ऑन द स्पॉट ही अपील कर सकते हो, उसके बाद आपकी कोई सुनवाई नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कि जिनका लिस्ट में नाम नहीं है वो क्या करें। तो जरा यहां पे आप देख लीजिए दोस्तों, ये लिस्ट है आपकी, और यहां पे जब आप 60 नंबर पे पेज पे जाएंगे, ठीक है, आप देखिए यहां पे सत्तावन अट्ठावन, ये अट्ठावन नंबर, ए, ये सत्तावन नंबर, यानी जो लिस्ट है जिनको फिजिकल के लिए बुलाया है उनकी लिस्ट तो यहां पे सत्तावन नंबर पेज तक ही है, टोटल पेज एक सौ चौवालीस, ठीक है, यानी लगभग 80 से पिचासी पेज ऐसे हैं जिनमें बच्चों को एक अलग लिस्ट दी हुई है। अब वो क्या है और उनके लिए क्या इंस्ट्रक्शन है, जरा ध्यान से देख लीजिए। और यही काम आपको करना है। होगा क्या कि जो सेकंड लिस्ट आएगी, जब दो गुना बच्चों को और बुलाया जाएगा, तो हो सकता है कि ये जो लिस्ट मैं आपको नीचे दिखा रहा हूं इनमें से भी बच्चों को बुलाया जा सकता है अगर वो गलती को ठीक कर लेते हैं। तो क्या है गलती, जरा देखिए। The candidates whose CT marks are more than the respective cutoff of their category but have not been shortlisted, their reason are being given wide public notice dated while due care. ये याद है दोस्तों। अब यहां पे देखिए, जिनका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है, जिनको नहीं बुलाया उनकी लिस्ट नीचे है, लेकिन जिनकी कैटेगरी में दिक्कत है उनके लिए दिखा है। If any candidates has any grievance, then the same may be raised online checking. Clicking on the raise grievance link at the bottom on 17 जुलाई 2024 तक आप अपना ग्रीवेंस यहां पे दे सकते हैं। 17 जुलाई के बाद आपको कोई भी दिक्कत, मतलब फिजिकल आप जाएंगे, पंचकुला हेडक्वार्टर में जाएंगे तो आपका वो वहां पे स्वीकार नहीं होगा, आपको ऑनलाइन ही देना है। ठीक है, तो हो सकता है कि सेकंड लिस्ट में आपका नाम आ जाए। फिलहाल ये जो बच्चे हैं दोस्तों जिनका कट ऑफ से मार्क्स ज्यादा भी है फिर भी लिस्ट में नाम नहीं है, उनके लिए यहां पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि भैया आपका क्या कारण रहा, क्यों आपको नहीं बुलाया गया। जैसे यहां पे आप देखोगे 528 नंबर सीरियल नंबर है, इस बच्चे का लिस्ट में नाम नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बीसीए सर्टिफिकेट इसका लास्ट डेट से पहले का नहीं था और जनरल कैटेगरी में ओवरेज था। इसी प्रकार ये बच्चा देखिए 1103 बीसीबी कैटेगरी, इसकी जो सर्टिफिकेट थी 1/4/2023 से पहले की नहीं थी।
और सॉरी, ये इससे पहले की थी, आपको पता है लेटेस्ट आपसे मांगी गई थी, और जनरल कैटेगरी में ओवरेज हो गया तो इसको नहीं बुलाया गया। इसी प्रकार ग्यारह सौ इक्यानवे जनरल कैटेगरी में ओवरेज है, तेरह सौ चौसठ ओवरेज है। तो ये जो बच्चे हैं इनका आप अपना इसमें चेक कर लेना। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि मेरा सीटीसी मार्क ज्यादा है, मेरा सब कुछ ठीक है, फिर भी मेरा नाम नहीं है। तो एक बार आप ये लिस्ट और जरूर चेक कर लेना, कहीं आपका रजिस्ट्रेशन है इसमें तो नहीं है, कोई आपने गलत तो नहीं कर दिया है यहाँ पे गलती, ठीक है। तो ये आपकी लिस्ट देखिए, यहाँ पे उनसठ नंबर पेज से स्टार्ट होके आपकी जा रही है लास्ट पेज तक, ठीक है दोस्तों। तो ये तेरह इकतीस सौ तिरानवे, तीन हजार एक सौ इक्यानवे बच्चों को यहां पे शॉर्ट लिस्ट नहीं किया, जबकि उनका स्कोर कट ऑफ से ज्यादा था। तो उसका कारण इन्होंने दे दिया, भैया आपकी सर्टिफिकेट या तो लेटेस्ट नहीं है या फिर आप जनरल कैटेगरी में शामिल हो गए, एज में ओवर एज हो चुके हैं दोस्तों, ठीक है। तो जिनका लिस्ट में नाम नहीं है, जिसको ग्रीवेंस कैटेगरी में दिक्कत है, अपना ठीक करवा लेना सत्रह जुलाई तक। हो सकता है कि सेकंड लिस्ट या थर्ड लिस्ट में आपका नाम आ जाए। बहुत सारी लड़कियां पूछ रही थी कि हमारा नाम क्यों नहीं, हमारी लिस्ट नहीं है। तो फीमेल का आपको मैंने बताया कि फीमेल का जो पीएसटी है, पीएमटी आपका तेईस जुलाई से स्टार्ट होगा। तो आपकी जो लिस्ट है, फीमेल की जो लिस्ट होगी वो आपको बीस जुलाई के आसपास मिलेगी। तो अभी फीमेल का यहाँ पे कोई लिस्ट नहीं आई है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।